तो यह देखो मैं शेजु के लिए प्रोटीन वाला डायट बना रही हूं यह मैंने बिल्कुल हलका इसमें चीज और गालिक ब्रेड है यह बहुत तेस्टी होता है यह क्योंकि अगर बॉयल एक के साथ आपको कुछ विदाउट चीज और विदाउट बटर के लिए बनाना है तो यह ब्रेड यूज करती हूं मैं यह बहुत टेस्टी ब्रेड होता है इसका स्मेल भी बहुत अच्छा होता है इसको मैं विदाउट किसी चीज मैंने कोई बटर कुछ भी नहीं लिया बस इसको रोस्ट कर रही हूं तो घर में करते हैं सारा कुछ तो बॉयल एक जरूर दो लेते हैं वो तो मैंने इसमें सिंपल बस अनियन लिया है अनियन लेके और मैंने बॉयल एक किया है जिसको मैंने स्प्रिंकल कर दिया है इसमें मैं हरी चट्नी डालूंगी यह हरी चट्नी बहुत स्पाइसी टेस्टी होती है इसमें यह आप्शन है यह डालू ना तो यह बहुत डिलीशियोस एंड हेल्डी होता है इनके लिए एकसरसाइस के बाद यूज करते हैं एंड हलका मैं इसमें पीजा मिक्स डालूंगी जिससे और टेस्ट एंड हांस हो जाता है एंहां कभी कभी चेंज करती हैं इसमें क्लैवर तो यहास मैंने हरी चर्टनी डाल दी है बुकर विसमें हरी बेख चैपनी ऐसा प्लावयज मों और धी बहुत लिए और्यवी जब भी होता है मैं जूजत लिक्लैकर देल साक्रीया है झाली है में जाता है तुम्हें अभी मैंने एक पैकेट खोला इसमें यह डालूंगी और बस कुछ नहीं कोई नहीं है इसमें तो यह बिल्कुल प्रोटीन वाला उनका टेस्टी यम्मी शेजु का वन बेक बाइट विट वन एग यह रेडी हो जाता है अनियन डालती हो मैं अनियन से थोड़ा सा अन्डे का जो जो टेस्ट है वह भी थोड़ा सा बैलेंस होता है तो कैसा लगा मझे आपको यह रेस्टी सिंपल एंड हेल्ली जो अपनी मॉसल्स और बोरी को बनाते हैं जैसे शेजु बनाते हैं थैंक यू अगर आपको यह विडियो अच्छी लगी तो प्ली करें शेयर करें थैंक यू फ्रेंग्स